के गाइस कासे हैं अब सबर आप देखना है अलबाद टेक्ट चैनल को स्वागत आप काई समेजिंग टेक्ट वीडियो में तो आज हम बात करने वाले हैं सैमसंग के ओर यू अपडेट लिस्ट के बारे में लिकिन आगे बढ़ने से पहले आप मेरे चैनल को लाइक शेयर और सैमसंग के experience यू आई 9.0 जैसा कि आप फोटो में देखी सकते हैं सैमसंपर यू 5.0 की वहले अगर बात करते हैं सन्ट से चेंजिज किये गए से कुछ की गयी लेकिने लेकिन लेकिन Samsung Experience UI 9.5 में आपको पूरा पूरा user interface change मिलने वाला है जो कि Samsung introduce करेगा आपने Samsung के upcoming flagship जो कि है Samsung Galaxy Note 9 बात करते हैं इसके कुछ नए features के बारे में जैसे कि आपने देखा ही होगा Good Lock application में कि आपको एक नया task changer मिल जाता है कुछ toggle customization के option मिल जाते हैं यहां तक की lock screen के customization के options भी मिल जाते हैं lightning, one-handed operation, edge touch जैसे कई धेर सारे नए features मिलने वाले Samsung Experience UI 9.5 में जो कि introduce होंगे Samsung के upcoming smartphone Samsung Galaxy Note 9 में यह features फिलाल किसी भी Samsung के mobile में available नहीं है लेकिन future में update होने वाले Samsung के Experience UI 9.5 में जो भी smartphones update होंगे Samsung के उसमें यह features आपको देखने को मिल जाएंगे इसके अलाव भी कई सारे features आपको देखने को मिल जाएंगे तो finally वापस आते हैं अपने Samsung के Oreo update list पे तो यहां पे सबसे पहला mobile है Samsung Galaxy Note 8 हाला कि Samsung Galaxy Note 8 को March में Android version 8.0 and Samsung Experience UI 9.0 में update कर दिया गया है लेकिन इसमें rumors के इसाफ से बताया जा रहा है कि इसमें आने वाला है Samsung का Experience UI 9.5 जैसा कि आपको मैंने बताया कि पूरा का यूजर इंटरफेस चेंज होगा है Samsung Experience UI 9.5 में और साथ यसाथ Android Oreo version 8.1.1 लिस्ट में अगला नाम है Samsung Galaxy S8 और Samsung Galaxy S8 Plus तो इसे भी Android version 8.0 and Samsung Experience UI 9.0 का अपडेट मिल चुका है लेकिन rumors के इसाफ से बताया जा रहा कि इसमें बहुत जल्द आ सकता है Samsung Experience UI 9.5 और Android Oreo version 8.1.1 लिस्ट में अगला नाम है Samsung Galaxy S7 और S7 Edge Samsung Galaxy S7 और S7 Edge को भी Android 8.0.0 and Samsung Experience UI 9.0 का अपडेट मिल चुका है लेकिन rumors के साफ से यह बताया जा रहा कि इसमें भी आ सकता है Samsung Experience UI 9.5 और Android Oreo version 8.1.1 लिस्ट में अगला नाम है S9 और S9 Plus हाला कि Samsung Galaxy S9 और S9 Plus लांच हुए थे Android version 8.0.0 and Samsung Experience UI 9.0 पर लेकिन इन दोनों फोन को Wi-Fi certification मिल चुकी है कि इनमें जल्दी ही Android version 8.1.1 and Samsung Experience UI 9.5 का अपडेट जल्दी ही मिल जाएगा लिस्ट में अगला नाम है Samsung Galaxy A6 and Samsung Galaxy A6 Plus इनमें फोन लांच हुए थे Android version 8.0.0 and Samsung Experience UI 9.0 पर इनमें भी Samsung Experience UI 9.5 and Android version 8.1.1 का अपडेट जल्दी ही मिल जाएगा तो लिस्ट में अगला नाम है Samsung Galaxy A8 और Samsung Galaxy A8 Plus का Samsung Galaxy A8 और Samsung Galaxy A8 Plus जो कि लांच हुए थे Android Nougat के साथ में इनमें भी बहुत जल्द Oreo अपडेट आने वाला है लेकिन बैड निज्ज यह है कि इनमें आपको मिलेगा Android version 8.0 and Samsung Experience UI 9.0 जो कि बहुत बड़ी दिसपॉंटिंग है यह दोनों ही स्मार्टफोन एक हाई मिद्रिंस डिवाइस है और अगर बात करते हैं Android version 8.0 and Samsung Experience UI 9.0 के ति यह बिल्कुल सेम होने वाले हैं लगभग सेम होने वाले हैं अपने नुगट वर्जिन से लिस्ट में अगला नाम है अपने मिद्रिंस डिवाइस का जो कि यह Samsung Galaxy J6 and Samsung Galaxy J8 का यह दोनों ही फोन रिसेंटली लांच हुए और इनमें Android version 8.0 and Samsung Experience UI 9.0 आपको out of the box मिल जाता है लेकिन इनमें जल्द ही अपडेट मिलने वाला है Samsung Experience UI 9.5 and Android version 8.1.1 का जो की एक पूरा new user interface इनमें मिलने वाला है तो लिस्ट में अगला नाम है Samsung Galaxy J7 Next का Samsung Galaxy J7 Next फिलाल रन कर रहा है Android Nougat पे लेकिन रूमर्स के साब से इनमें भी बहुत जल्द ही अपडेट आने वाला है Samsung Experience UI 9.0 and Android version 8.0 जो की नुगट से लगभग सेम होने वाला है तो लिस्ट में अगला नाम है Samsung Galaxy J7 Max का Samsung Galaxy J7 Max के यूजर के लिए एक good news होने वाली है इनमें आपको मिलेगा Samsung Experience UI 9.5 and Android version 8.1.1 जो की एक पूरा new user interface प्रोवाइट कर देगी और इनमें अपडेट कब तक आएगा इसकी बात की जाए तो इनमें अपडेट मिल जाएगा आपको अक्टूबर के लास्ट तक जो की बिल्कुल सेम है Samsung Galaxy J7 Max की तरह बस इसमें आपको दो basic differences मिल जाएंगे जैसे की Samsung Galaxy J7 Max में है एक smart glow feature and Mediatek का Helio P20 का processor लेकिन Samsung Galaxy On Max में है Mediatek का Helio P30 एंड इसमें कोई smart glow आपको नहीं मिलता है यही दो basic differences है और rumors के साब से यह बता जा रहा है कि जैसे ही Samsung Galaxy J7 Max में Oreo Update आएगा इसमें भी Oreo Update मिल जाएगा लेकिन इसके UI के बारे में अभी कोई information नहीं है कि इसमें कौन सा UI मिलने वाला है Samsung Experience UI 9.5 या Samsung Experience UI 9.0 जैसे इसके बारे में कोई भी information आती है आपको मेरे चैनल ते information मिल जाएगी तो लिस्ट में अगला नाम है Samsung Galaxy J7 Pro का और Samsung Galaxy J7 Pro का Oreo Update कनफर्म हो चुका और इसमें मिलने वाला है आपको Android version 8.1 और साथ ही साथ Samsung Experience UI 9.5 का इसमें अपडेट आपको मिल जाएगा 28th of September को तो लिस्ट में अगला नाम है Samsung Galaxy J7 Prime 2 का जो की एक बहुत ही ज्यादा successful phone नहीं है Samsung की तरफ से इसमें भी आपको Android Oreo का Update मिल जाएगा जो की होगा Android version 8.0 और Samsung Experience UI 9.0 का जो की बिल्गूल सेम होने वाला है Android Nougat का Experience हुआ इसे कुछ ज्यादा चेंजित आपको नहीं मिलने वाले तो लिस्ट में अगला नाम है Samsung Galaxy On7 Prime का इसमें भी आपको Android version 8.0.0 और Samsung Experience UI 9.0 का Update मिल जाएगा वही सेम यूजर इंटरफेस जैसा कि आपको Android Nougat में मिल जाता है तो लिस्ट में अखरी नाम है जो कि है Samsung Galaxy J7 Prime का Samsung Galaxy J7 Prime के लिए ये दूसरा मेजर OS अपडेट होने वाला है Samsung Galaxy J7 Prime लाँच हुआ था Android Marshmallow के साथ में फिर इसको मिला था Nougat का 7.0 का Update और अब इसमें मिलने वाला है Samsung Experience UI 9.0 Android version 8.0 का जो की अगेन एक टोटली सेम यूजर इंटरफेस होने वाला है Nougat की तरह कुछ ज्यादा चेंज़ आपको नहीं मिलेंगे Samsung Experience UI 9.0 में rumors के हिसाब से ये बताया जा रहा है Samsung Galaxy J7 Prime को November के लास्ट तक अपडेट मिल सकता है इसके अलावा और भी Android Oreo के बारे में कोई अपडेट आती है तो आपको मेरे चैनल पर पता चल जाएगा आज की वीडियों बस इतना है आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी और अगर पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक शेयर और सस्क्राइब जरू कर देजिगा मिलते हैं आसी किसी आमेजिंग टेक वीडियो में तब तक लिए टेक केर बाई